कि कि अब अब इस आगर मंतरी आज के टॉपिक का नाम है एंड अफ डाबिटीज और यह मेरा बहुत ही फिर्ट टॉपिक है कि मेरे डाड को डाबिटीज थी तो एक डर हमेशा माइड में रहता है कि आर यूनों आपके फैमिली में किसी को अगर डाबिटीज है तो जेनेटि हुआ हाट उनको हाट अटाइक आया उनको डाबिटीज से कॉंप्लिकेशन से जो अप्रेशन हुए तब फुस मेरा डर एकदम और अभी तो मुझे इस चीज़ पर कुछ करना ही है और तब जाके मैंने मेरी रिसर्च आलो की डाबिटीज और अगर आप किसी को जानते हो ज इंडिया में इतनी जादा हमारी हालत खराब और आज के वीडियो के एंड तक आप सब को समझ में आएगा कि क्यों अगर आपने जो चीज़े मैं बोलने वाला हो वह फॉलो करना नहीं चलो की तो चांसे सिक्स्टी परसंट चांसे कि आपको भी डाइबिटीज आए आप श समझ में आएगा कि कैसे यह तीन चीज़े अगर आप चेंज कर दो तो आप अपने अपको इस फियर से हमीशा के लिए दूर कर सकते हो कैसे अपने थ्री मंस का शुगर आवरेज वो सब ठीक कर सकते नाचरली विदाउट मेडिसन दूसरी चीज आप लोग को मालुम होगी क हमारे इंडिया की उनका सबसे बड़ा बिजनस का सेंटर इंडिया इंसुलें नहीं चाहते कि यह टेक्न लगां तक पहुँंचे क्योंकि ये उनके business को बहुत ज़्यादा affect कर सकती है In fact, diabetes भी उतनी dangerous नहीं है जितनी आप उसकी दवाईयां लेते हो वो dangerous है और अप pre-diabetic हो तो ये बहुत ही अच्छा मौका है इस चीज़ को act करने का क्योंकि अभी अभी आप इस situation को reverse कर सकते हो मैंने इस diabetes पे पूरा एक program बनाना चालो किया कि कैसे एक इंसान को मैं diabetes से पूरा reverse कर सकता और ये सबसे बड़ा biggest जूट है जो diabetes के बार में बोला गया है कि ये क्यों नहीं हो सकती In fact, मैंने last year 100 लोगों की diabetes reverse किये 100 जनों की diabetes मैंने reverse किये और इस साथ मेरा target है 1000 लोगों का कि 1000 लोगों की मैं diabetes reverse करूँगा और इसके लिए मुझे आप लोग की भी help चीए जिसके लोग को भी आप जानते हो जिनके लिए ये वीडियो जरूरी है अगर आपको diabetes है तो आप ऐसा मत संजो कि आपके लाइफ खतम हो गई In fact, अगर आप diabetes को अगर सही technology से deal करो तो मेरे experience से ये सबसे easily जाने वाली disease है सबसे easily जाने वाली disease है अगर आप वो सब changes करने को तयार हो जो मैं आपको बताने वालो Diabetes is not a life death sentence कि ये कोई आपको अगर आपको diabetes आ गई तो इसका मतब नहीं आपकी खतम हो गई आप अभी भी इस चीज़ को reverse कर सकते हो naturally अगर आप medicines पर हो तो medicines छोड़ सकते हो अभी मैं आपको समझाता हूँ कि diabetes कैसे आपको affect करती कैसे आपके body में आती है कैसे आपको insulin लेनी की जरूद परती है कैसे आपको उसकी दवाया लेनी की पर जरूद परती है दूसरी चीज़ जभी मैं आपको समझाना चालू करूँ इस technology के बारे में ये वीडियो ऐसा नहीं रहेगा कल जैसे मैंने बोला मेरे स्टाफ को की diabetes पर इसर चालू करो तो एक जर्मे को बोलता है कि सर मैंने एक वीडियो देखी है कि आप लेडी फिंगर को पानी में डालके रखो और वो पानी सुबब पी लेना तो आपकी diabetes चली जाएगी घर वाले लोग बोलते है solution बोलते है कि मेथी को पानी में बिगा के रखो वो मेथी का पानी पी लेना उससे आपकी diabetes चली जाएगी एक मैने यह कोई वैसी वीडियो नहीं है और यह कोई मैं आपको remedies नहीं देने वाला हूँ कि उन्हों बस यह चीज चालू कर दो आपकी diabetes च अब ही लो यह चीज़ खा लो diabetes चलीज चली जाएगी यह चीज़ चलो डाइक डाइपडीस चलीज़ जएगी सिर्फ एसी एक-दो चीज़स स्टार्ट करने से आपकी diabetes नहीं जा सकती है अब यह को आपकी बॉडज कैसे आपकी बॉर्डी में काम करती है कैसे आपकी बॉड खराब तरीके से खाना खाते हो तब बोड़ी इंसुलेंट ज्यादा प्रेड्यूस करती है और एक टाइम बाद बोड़ी ठक जाती है इंसुलेंट प्रेड्यूस करकर करके उसकी वज़े से हमें एक्स्रा इंसुलेन की सपोर्ट लेनी पड़ती है दवाईयों की सपोर्ट लेनी पड़ती है जो यहां की अपने पैंक्रियस को ट्रिगर करते है ज्यादा इंसुलेन प्रेड्यूस करने के लिए या तो external insulin supply करते है खुद की बॉडी को और जो ज़ादा तर आप सुनते हो कि यूनो डाइबडीज में लोगों की आखे खराब हो जाती है पैर के sensation खराब हो जाते है heart attack होते है heart attack तो सबसे एक अगर किसी को diabetes 20 years से जादा है 15 years से जादा है तो उसको heart attack आना guaranteed है इतना जादा affect करती है अब यह उसके वज़ेसे नहीं क्योंकि आपको diabetes है यह उसकी वज़ेसे क्योंकि आप इंसुलन ले रहे हो क्योंकि आप यह ड्रग्स ले रहे हो इसकी वज़ेसे आपको यह साइड इफेक्ट्स हा रहे है और यह मेरा main aim रहेगा अब आपकी problem है diabetes उसके drugs इंसुलन अभी इसका solution क्या है ठीक है इसका solution 3-step है यह सिर्फ आपके खाने पीने में change करके नहीं होगा यह सिर्फ आप एक तरीके से exercise करोगे तो नहीं होगा यह आप एक अलग तरीके से सोचोगे तो नहीं होगा इसका जो 3-step technology है वह first चालो होते ह आपकी साइकलोजी से आपने सुना होगा ना काफी लोगों को डाइबटी स्ट्रेस की वे से आ सकती है ज़रूरी नहीं है आप मोटे हो तो भी आपको डाइबडीज होगी इसका मतलब आपको कॉर्टीज लेवल बहुत आया होंगे तो first step जो मुझे मैं यूस करता हो लोग कैसे आप खाऊगे जो भी आप खाना खा रहे हो ठीक है वह डेड़ फूड की क्याटेगरी में आता है मरावा खाना खार हो और यह खाना जब आपकी बॉड़ी में जाता है आपकी बॉड़ी को बहुत ज्यादा इंसुलेन प्रेड्यूस करना पड़ेगा उतने आपके पै два possible by कि अल् Saturday से काटीव डिका सकता हूं कि आप ऐसे मुव करो असे अपने ब्रीधिंग को चानल करो कि आपकी बॉड़ी वापस चंहिंसर्टीव होगी एक लृवन रहा करता है कि इस technology को मैं आपके body में permanent कैसे डाल तो क्योंकि आपने काफी चीज़े ट्राइब की होगी आज कल टेक्नोलजी के जमना यह काफी नॉलेज आपके बस अल्रेडी होगी लेकिन फिर भी यह सब नॉलेज होने के बाद भी आप वो चेंज नहीं कर पाते हो जो आपको प कर सकते हैं जब यह तीन चीजों को आप एक के पीछे एक के पीछे लगाऊ गया तो आपको पर्फेक्ट टेक्नोलोजी मिलेगी जो आपकी लाइफ से यह डीजीज हटा देगी और जैसे मैंने बोला इस साल मेरा टार्गेट है कि मुझे को थाउजन लोगों की डाइबडी के नीचे नंबर दिया है आप उस पर कॉल कर सकते हो और कोई आपको प्रोग्राम जोइन करने में हेल्प करेगा आपको अगर कोई डाउट से डाइब टीस के बारे में तो यह मेरी लास्ट वीडियो नहीं रहेगी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो मैं और वीडियो बनाऊंगा उस पर उसको आंसर करूंगा यहां फेस्बूक पेज पर जाता रहता हूँ आप उसको भी लाइक कर सकते हो और अगर आपको कोई भी बिमारी है ब्लड प्रेशर वीकनेस थायरोइड ऐसी जितनी भी बिमारी है मैंने लिस्ट डाली है नीचे आप उन सागल मंत्री झाली है प्रेशर कर सकते हैं